तो FLIPKART ने रिसेंटली एक लिस्ट जारी करी है जहां पर इन्होंने बताया है कुछ ऐसे Verticals जिनमें पहले रिटर्न्स नहीं थे, रिटर्नेबल आइटम नहीं था वो, लेकिन अब वो रिटर्नेबल रहेंगे। आप देख सकते हैं NRV इन प्रोडक्ट्स को हम बोलते हैं, जो भी नॉन रिटर्नेबल प्रोडक्ट थे, तो अब वो रिटर्नेबल हो गए हैं। रीज़न इसके पीछे क्या है और इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा जिससे प्रॉफिटेबिलिटी बनी रहे, इस पे मैं बात करने वाला हूँ। So welcome to Rishi Commerce, I am Rishi, और ये वीडियो उन सेलर्स के लिए है जिनके Verticals यहाँ पर लिस्टेड हैं। लगभग यहाँ पर FLIPKART ने जो लिस्ट दे रखी है, मैं इसको थोड़ा देखता हूँ अगर जूम हो सकता है, जूम नहीं हो पा रहा है, बट हम इसको सीधे नीचे स्क्रॉल करते हैं। 188 Verticals ऐसे हैं, ये कैटेगरी नहीं है, कैटेगरी के अंदर जो Verticals होते हैं, सब कैटेगरी जिसको बोल सकते हैं आप, तो उनमें ये चीज़ें अप्लाई हो चुकी हैं, आप देख सकते हैं। इसमें कुछ वर्टिकल जैसे 2-3 बार लिखे हुए हैं, जैसे सैंडल एक बार, दो बार, शूज़ यहाँ पर एक बार आ गया। ऊपर से भी आप अगर चेक करोगे तो सैंडल यहाँ पर आ गया है और सैंडल फिर से आ गया है। तो मेरे हिसाब से लगभग 188 है, बट 150 के आसपास Verticals होंगे जो कि यूनिक हैं, जिनमें नॉन रिटर्नेबल था वो अब वो रिटर्नेबल हो चुका है। बट इनमें से कुछ ऑलरेडी पहले से ही रिटर्नेबल थे, जैसे सैंडल तो पहले से ही रिटर्नेबल था, फ्लिप फ्लॉप पहले से रिटर्नेबल थे, तो अब ऑब्वियसली इन पे कोई भी ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ने वाला नहीं है। बट इनमें से कई ऐसी Verticals हैं जिनमें पहले रिटर्नेबल नहीं था लेकिन अब हो चुका है। जैसे मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर, जैसे यहाँ पर वाटर पंप था, उसके बाद ये कमरबंद तो नहीं है, उसके बाद कुछ जैसे इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। अभी एग्जैक्टली आप खुद इसमें जैसे बैटरी है यहाँ पर, इसके अलावा ब्लोअर है यहाँ पर, इसके अलावा और भी चीज़ें होंगी यहाँ पर, जैसे नहीं कुकवेयर सेट नहीं है, ठीक है। सो आप इसको इलेक्ट्रिक से रिलेटेड जो जो भी आइटम्स हैं यहाँ पर, तो नॉन रिटर्नेबल थे, रिप्लेस कर सकते थे, बट अब कस्टमर इनको रिटर्न कर पाएगा। तो देखिए सबसे पहले ये क्यों किया है FLIPKART ने, तो FLIPKART का ये कहना है कि इन कैटेगरीज में जो है वो ऑर्डर्स कम आ रहे थे, जो कस्टमर है वो उनको विश लिस्ट कर रहा था, बाई करने की कोशिश कर रहा था, बट नॉन रिटर्नेबल होने की वजह से जो है वो कस्टमर MEESHO से ले ले रहा था या फिर अमेज़न पर शिफ्ट हो जा रहा था, राइट। बट इसी चीज़ को काउंटर करने के लिए FLIPKART ने यहाँ पर बोला कि अब ये रिटर्नेबल रहेंगे। तो ये तो रहा रीज़न। अब आप पे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा इसका, तो देखो सीधी सी बात है, अगर आप इनमें से किसी भी कैटेगरी में डील करते हो, ये कैटेगरी लिस्ट मैं आपको डिस्क्रिप्शन में और WhatsApp चैनल पे अगर आप ज्वाइंड हो तो उसमें मैं आपको अपडेट कर दूंगा, आप ये चेक कर लेना आपकी कैटेगरी इसमें है या नहीं है, वन बाय वन आप यहाँ पे चेक कर लेना।
या तो आप ड्रॉप कर देना अपनी कैटेगरी, मैं देख के अगर मुझे टाइम होगा तो मैं बता दूंगा, आप कमेंट में डाल देना, राइट। तो आप पे क्या इम्पैक्ट होगा, देखिए पहले आपका अगर रिटर्नेबल नहीं था तो आपके 10 प्रोडक्ट सेल होते थे, तो उनमें से कोई रिप्लेस आता था वगैरह वगैरह, तो आप प्रॉफिटेबिलिटी मेंटेन कर लेते थे। बट अभी दिक्कत हो सकती है क्योंकि अगर रिटर्नेबल होगा तो आप लगा लो ऑन एन एवरेज 10 से 15% रिटर्न्स तो आएंगे ही आएंगे। तो आपको क्या करना है, अपने प्रोडक्ट प्राइस में मान के चलिए अगर आपका प्रोडक्ट प्राइस यहाँ पर अंडर 500 है, राइट, ये अभी एडिटेबल नहीं है I guess, तो मैं अलग से इसको यहाँ पर नोट कर लेता हूँ। अगर आपका प्रोडक्ट प्राइस 500 है तो कम से कम आप मान के चलो 10% ऑफ 500 is 50। आपको क्या करना है, प्रॉफिटेबिलिटी मेंटेन रखने के लिए और जो रिटर्न्स आएंगे उनको रीइंबर्स करने के लिए कम से कम आपने अपने प्रोडक्ट में 50 रुपये और जोड़ देने हैं, राइट। अगर 50 से ऊपर, अगर इससे ऊपर का है तो आप कम भी जोड़ सकते हो, बट 500 या 500 से नीचे का है तो 10% से 15% अमाउंट आप अपने प्रोडक्ट में बढ़ा सकते हो, जिससे आपकी प्रॉफिटेबिलिटी मेंटेन रहेगी, क्योंकि रिटर्न्स आने से प्रॉफिटेबिलिटी पे इम्पैक्ट आपका पड़ने वाला है। आपने तो ये सोच के डाला था कि नॉन रिटर्नेबल होगी, राइट। तो इस तरीके से आप इसको काउंटर कर लेना। अगर आपके रिटर्न ज़्यादा हैं तो थोड़ा आप इसको ज़्यादा कर सकते हो, अगर आपकी क्वालिटी अच्छी है, सब कुछ सही है, तो आप इसको थोड़ा कम भी रख सकते हो। इससे क्या होगा, आप बोलोगे सर ऑर्डर्स कम आएंगे, बट ऑर्डर्स आना नहीं, प्रॉफिटेबिलिटी मेंटेन करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये एक शॉर्ट वीडियो थी, बस यही चीज़ें आपको समझाने के लिए, होप ही हेल्पफुल रही होगी। किसी और टॉपिक पे फ्लिपकार्ट, अमेजॉन, मीशो पे वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। बाकी जाते जाते ये दो वीडियोस छोड़ के जा रहा हूँ जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको ज़रूर चेक कर लेना। Till then thank you very much, keep selling online.